नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है NAI Deep Manika Sanskrit पाठ्यपुस्तक क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर सिक्स। चैप्टर फाइव अभी रह गया है, जैसे ही आपकी डिमांड आएगी फाइव और सेवन अपलोड हो जाएंगे। इस पार्ट की इजी एक्सप्लेनेशन, रिटर्न अनुवाद, वर्कशीट, सॉल्व बुक एक्सरसाइज इस वीडियो में मिलेगी। बेटा जी इस बुक के सारे चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, एक फाइव चैप्टर और सेवन चैप्टर को छोड़कर। अगर आपको सारे चैप्टर्स को देखना है तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप लिंक ओपन करेंगे तो सारे चैप्टर ओपन हो जाएंगे क्लास एट NAI Deep Manika के। अगर क्लास सिक्स की NAI Deep Manika चाहिए या क्लास सेवन की चाहिए तो उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। अगर आपके भाई बहन पढ़ते हैं तो क्लास सिक्स और सेवन के स्टूडेंट को भी बता दीजिए कि हिंदी लर्निंग चैनल पर धीरे धीरे चैप्टर्स अपलोड हो रहे हैं और सेवन जो फर्स्ट टर्म के चैप्टर है वो तो मोस्टली अपलोड हो चुके हैं, फिर भी अगर आपको कोई डिमांड हो तो बता दीजिएगा। चैप्टर का नाम है ईश्वरः यत्करोति शोभनं करोति। ईश्वर जो करता है अच्छा करता है। तो आज इस पाठ में ईश्वर जो करता है अच्छा करता है, तो बेटा जी इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन समझकर फिर अपना पेपर कीजिएगा। All the best for your exam. Video को लाइक का बटन ज़रूर दबाना, क्योंकि अक्सर आप लाइक का बटन दबाना भूल जाते हैं। तो ये जो पूरा पाठ है ये हमें यही सिखाएगा कि हमें दूसरों के दोष नहीं देखने चाहिए और बिना समझे किसी की आलोचना नहीं करनी चाहिए। आप देखते हैं कैसे, देखिए। एकदा द्वे मित्रे निखिले गौरवे च नगरम प्रति गच्छते स्म। एकदा मतलब एक बार, द्वे मित्रे दो मित्र, मित्र नपुंसक लिंग का रूप है इसलिए द्वे लगा है, ओके। निखिल है गौरव, निखिल और गौरव, च का मतलब और, नगरम प्रति गच्छते स्म नगर की ओर जा रहे थे। निखिल है कृश है, निखिल कमजोर, गौरव च लंबा आसीत और गौरव लंबा था, आसीत का मतलब था। निखिल अवदत, निखिल बोला, गौरव त्वम ईश्वरस्य परमो भक्तो अस्ति, तुम ईश्वर के परम भक्त हो। तो ईश्वर का परम भक्त कौन है? गौरव। तस्य सर्वा रचना दोष रहिता इति मन्यसे, उसकी सभी रचनाएं दोषों से रहित हैं ऐसा माना जाता है। परम अहम पश्यामि, परंतु मैं अहम पश्यामि मैं देखता हूं, यदि ईश्वरस्य रचना सर्वथा त्रुटिपूर्णा वर्तते, कि ईश्वर की रचनाएं पूरी तरह त्रुटिपूर्ण हैं, गलतियों से भरी हुई होती हैं। इदम क्षेत्रम पश्य, इस खेत को देखो। असिमन क्षेत्रे, इस क्षेत्र में या इस खेत में कालिंदा नाम कूष्मांडा नाम च लता वर्तन्ते। कहता है कालिंदा नाम का मतलब तरबूज, वाटरमेलन। तो इस खेत में तरबूज और पेठे, पेठा सुना है, पेठों की लताएं यानी कि बेलें हैं।
एता लता शीना दुर्बला च संति। और आपको पता है कि आपकी अध्यापिका पेठे वाले शहर में रहती है। जी हाँ, Hindi Learning By Ashima Mahajan Agra की रहने वाली हैं। तो ये जो पेठा है यहीं पर सबसे ज़्यादा बनता है। जब भी आप आगरा विजिट करें तो पेठा ज़रूर लेके जाएं, लेकिन वो भी किस ऐसे वैसी किसी दुकान से नहीं, सिर्फ पंछी पेठा से। ओके। एता लता शीना दुर्बला च संति, कहते कि इस खेत में, अब बताया इस खेत में तरबूज और किसकी, पेठे की क्या है, बेलें हैं। एता लता ये लताएं, शीना दुर्बला च संति, पतली, दुर्बल मतलब कमजोर, च मतलब और, संति मतलब है, ये बेलें पतली और कमजोर हैं। ईश्वर स्थूलानि फलानि आसु लतासु उत्पाद्यति, ईश्वर बड़े फल, आसु लतासु इन लताओं पर, उत्पाद्यति उत्पन्न करता है। स्थूलेषु वृक्षेषु बड़े पेड़ों पर, स जम्बू आदिनी वह जामुन आदि, फलानी उत्पाद्यति फल उगाता है। आश्चर्यमिदम ये आश्चर्य है, ईश्वरस्य इयम रचना कि ईश्वर की ये रचना दोषयुक्ता अस्ति, गलतियों से भरी हुई है। दोषदर्शी गलतियों को देखने वाला, स निखिल है वह निखिल, शीर्षा खलवाटे आसीत सिर से गंजा था। अब निखिल सिर से गंजा था और ईश्वर का भक्त था कौन, गौरव। सूर्य तपेन पीड़िता स मित्रम अवदत मित्र, सूर्य के ताप से यानी कि गर्मी से दुखी, पीड़ित होता दुखी, वह मित्रम अवदत मित्र से बोला, मित्र एषा हरिता विशाला च वृक्ष अस्ति, ये हरा और बड़ा पेड़ पेड़ है। वृक्षस्य अधः विश्रामं कुर्यात्, वृक्ष के नीचे आराम करते हैं। यावत स वृक्षस्य अधः अगच्छत, जब वह, जावत मतलब जब, वह वृक्ष के नीचे गया यानी कि पेड़ के नीचे गया, तावदेव तब, खलवाटस्य गंजे के, शीर्षी सिर पर एकम आम्रफलम अपतत, सिर पर एक आम का फल गिर गया। स पीड़ा ऊंचा वदत, वह पीड़ा में दर्द के मारे जोर से बोला, हा शीर्षी वज्रपातो अभवत, सिर पर जैसे पत्थर गिर गया हो। पुनः च तस्य मुखयात मुखात निःसृतम प्रभु, और फिर पुनः मतलब फिर, तस्य मुखात उसके मुख से, निःसृतम निकला, प्रभो ईश्वर तव रचना सर्वथा दोषहीना अस्ति, ईश्वर तुम्हारी रचना पूरी तरह, सर्वथा पूरी तरह दोष रहित है। अब नहीं मेन मेख निकाल रहा वो इसमें, क्यों नहीं निकाला? कहता है यदि कदाचित, यदि कहीं असीमन वृक्षे इस पेड़ पर कालिंदानी तरबूज भवेयु होते तरही तो मम शिरा खंडेशा भवत, मेरा सिर, मेरे सिर के टुकड़े हो जाते। नूनम निश्चय ही, अहम मूर्ख है निर्बुद्धि च अस्मि, मैं मूर्ख और बुद्धिहीन हूँ। सत्यमेव अस्ति, सच ही है, यत ईश्वर है कि ईश्वर, जत करोति शोभनम करोति, जो करता है अच्छा करता है, ईश्वर जो करता है शोभनम करोति अच्छा करता है। तदा गौरव वदत, तब गौरव बोला, सत्यमिदम यत ईश्वरस्य रचना सर्वथा निर्दोषा अस्ति, सच ही है ये कि ईश्वर की रचना पूरी तरह क्या है, निर्दोषा रहित, मतलब निर्दोषा अस्ति दोष रहित है। अज्ञान कारणात्, अज्ञान के कारण, वयम तस्य महत्वम अवगंतुम असमर्था, हम उसका महत्व जानने में असमर्थ होते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, पाठ समझ में आ गया, पाठ का अनुवाद, आगे शब्दार्थ हैं, अभ्यास कार्य सुन लीजिए। ईश्वर का भक्त कौन था आपको पता चल गया पाठ सुन के, गौरव है। कालिंदानी कहता है तरबूज जो है वो वृक्षों पे होता है लताओं पे, तो आंसर है लताओं पे। किसके सिर पे आम का फल गिर गया? निखिल के। दो मित्र कहाँ गए? नगर की ओर। ईश्वर कैसे कार्य करता है? अच्छे कार्य करता है ईश्वर। निखिल ने बिना सोचे किसकी निंदा की? ईश्वर की। आंसर इन कंप्लीट सेंटेंस, कहता है तरबूज कूष्मांडा नाम यानी कि पेठा, तरबूज और पेठे की लताएं कैसी हैं? शीना दुर्बला च आसन, यानी कि कमजोर हैं, पतली हैं। आम्रफलम कदा पतत, आम का फल कब गिरा? जब निखिल वृक्ष के नीचे गया, है ना। निखिल ने पीड़ा में क्या बोला? तो निखिल ने पीड़ा में बोला कि शिरसी वज्रपातों की सिर के टुकड़े टुकड़े हो गए ईश्वर। निखिल ने क्या अपराध, निखिल ने कौन सा अपराध, निखिल को किस अपराध का बोध हुआ? तो निखिल को इस अपराध का बोध हुआ कि ईश्वर की सभी रचना क्या है, दोषहीन है। यदि उसके, यदि उसका सिर वृक्षात कूष्मांडा पतेत, अगर उसके सिर पर वृक्ष से कहता अगर कूष्मांड पेठा गिरता तब क्या होता, उसके सिर के टुकड़े हो जाते। वाक्यों को शुद्ध करना है, शुद्ध कैसे करना है? यहाँ जहाँ बोल्ड लेटर्स लिखे हैं, तत्र द्वौ मित्रौ, अब द्वौ तो तब होता अगर पुल्लिंग का शब्द होता, मित्र तो नपुंसक लिंग है और नपुंसक लिंग के द्विवचन में तो हमेशा द्वे आता है, द्वे मित्रे। सा लता दुर्बलम अस्ति, लता में बड़े आ की मात्रा है, स्त्रीलिंग का शब्द है तो दुर्बला बन जाएगा। उसके सिर पर मधुर आम का फल गिरा तो मधुरम आम्रफलम, नपुंसक लिंग है ये। ईश्वर की रचना, रचना क्या है? स्त्रीलिंग, रचना त्रुटि पूर्णा बनेगी। अहम मूर्ख नास्मि, मूर्ख है, ओके। प्रश्न निर्माण कीजिए, तो प्रश्न निर्माण करने में देखिए बेटा ये है स सूर्य तपेन पीड़ित है आसीत, तो कहता है वह सूर्य के तप से गर्मी से पीड़ित था।
अच्छा, पहले कथा को क्रम के अनुसार लगा ले, नहीं नहीं ठीक है। वह सूर्य के तप से पीड़ित था, तो वह किससे पीड़ित था? तो यहाँ पर अगर आप किम की विभक्ति याद करेंगे तो आपको तृतीया विभक्ति में ही नजर आ जाएगा वर्ड किससे पीड़ित था, केन, ठीक है। ईश्वर की रचना दोष रहित है, ईश्वरस्य, कौन सी विभक्ति? ईश्वरस्य, षष्ठी विभक्ति। किम की विभक्ति देखना अपनी बुक में, ईश्वरस्य रामस्य षष्ठी विभक्ति है, तो षष्ठी विभक्ति किम की कस्य होती है, तो हमने यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग भी लगा दिया जो वर्ड एंड हो रहा है। शिरसी, सिर पर वज्रपात हुआ, कहाँ वज्रपात हुआ? कुत्र भी लिख सकते हैं, लेकिन कसीमन भी लिख दीजिएगा, कसीमन वज्रपात है अभवत। कसीमन कौन सी विभक्ति है बेटा? सप्तमी विभक्ति, ठीक है। लता, बेलें जो हैं वो क्षीण, कमजोर और पतली हैं, तो क्या, यानी कि लता का बहुवचन, लता जो है किम की विभक्ति का स्त्रीलिंग का बहुवचन देख लीजिएगा, प्रथमा का का होता है, लता लते लताहा, ओके। दो मित्र नगर की ओर गए, तो नगरम लगा हुआ है, नगरम द्वितीय विभक्ति, कम लगना है यहाँ पर, किम की विभक्ति द्वितीय, ठीक है। कथा को क्रम के अनुसार लिखना था, मैंने नंबरिंग डाल के दे दी है। कथा में सबसे पहले हुआ दो मित्र नगर की ओर गए, फिर ईश्वर की यह रचना दोष युक्त है, तो ये सारी मैंने लिखकर आपको नंबरिंग डाल दी है, दोबारा नहीं लिखे सेंटेंस। दिए गए वाक्यों को लंग लकार में लिखी है, लंग लकार पास्ट टेंस होता है जिसमें अ आगे आता है। त्वम इदम क्षेत्रम पच्य, तुम इस क्षेत्र, तुम इस खेत को देखो, तो त्वम इदम क्षेत्रम अपच्य, क्योंकि त्वम के साथ क्या लगता है, लंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन में आप देख लीजिएगा किसी भी धातु का अ आगे लगकर धातु लग जाती है विसर्ग के साथ। अहम ईश्वरस्य रचनाम अपच्यम, ईश्वर यत अकरोत, हमने क्रिया जहां जहां आई है वहीं पे चेंज करना है। शोभनम अकरोत, ईश्वर ने जो किया अच्छा किया, पास्ट टेंस में बदल दिया अब हमने। मित्र वृक्षस्य अदय विश्रामम अकुर्व, ठीक है। एताः लताः शीना दुर्बला च आसन, कौन सा है ये? लंग लकार, ठीक है, और प्रथम पुरुष बहुवचन। अव्यय पद के दो दो वाक्य बनाने थे, मैंने दोनों वाक्य बनाकर तो नहीं दिए क्योंकि स्पेस उतनी नहीं थी, तो एक वाक्य ऊपर बना हुआ है, एक वाक्य नीचे बना दिया मैंने। जब तुम पढ़ोगे तब सफल होगे। यदा स आगच्छति, जब वह आता है तब माता भोजन देती है। यदा स कार्यम करोति, आप लिख सकते हैं यदा स कार्यम करोति तदा स सफलम भवति, ठीक है। यथा परिश्रम, जैसा परिश्रम वैसा फल, यथा राजा तथा प्रजा, ओके। दूसरा भी बना दिया। उचित मेल करना था, मेल करने में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं थोड़ा सा, मैडम ने कौन सी लाइन मैच कर दी है, तो मैंने नंबरिंग डाल दिया क ख ग, देख लीजिए। पद परिचय, रचनायाम, आपको पता है रचना स्त्रीलिंग का शब्द है, तो रचना मूल शब्द हो गया, स्त्रीलिंग सप्तमी विभक्ति एक वचन। आतपेन, आतप नपुंसकलिंग का शब्द है, गर्मी, तृतीया विभक्ति एक वचन। पीड़ा, आ की मात्रा पीछे लगी, स्त्रीलिंग तृतीया विभक्ति एक वचन। मुखात, मुख से, मुखात मतलब मूल शब्द है मुख, नपुंसकलिंग पंचमी विभक्ति, मुख से निकला ना, अलग हो गया, पंचमी अपादान एक वचन।
एक वचन में बदलिए सारे वर्ड्स अब आपको। सर्वा रचना दोष रहिता संति, तो सर्वा अब विसर्ग नहीं आएगी ना रचना के साथ ना सर्वा के साथ, सर्वा रचना दोष रहिता के साथ भी नहीं आएगी, संति की जगह अस्ति हो जाएगा। अवाम का एक वचन आप देख लीजिएगा, अहम होता है, अहम अवाम वयम होता है ना, मध्यम पुरुष सॉरी उत्तम पुरुष, तो अहम वृक्ष से अदम वृक्षम कुरेयाम बन जाएगा यहाँ पे। एषा लता शीना दुर्बला च अस्ति, शीना पहले आना था, मैंने गलती से पहले लिख दी, कोई बात नहीं। ईश्वर स्थूलम फलम अस्याम लतायाम उत्पाद्यति। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। संस्कृत में अनुवाद कर दीजिए। ईश्वर ने संसार की रचना की है, ईश्वर इदम संसारम अरच्यत। दूसरों के दोष मत देखो, परेशान दोषान माँ पच्छ्य, माँ आना था या की जगह, म बनना था यहाँ पे। ओके, प्रकृति को दूषित नहीं करना चाहिए, प्रकृति दूषितम ना कुर्यात। हम कल खेलने के लिए बाहर जाएंगे, वयम श्वः क्रीडनाय, श्वः मतलब कल, क्रीडनाय बही गमिष्यामः, वेदों से हम सारा ज्ञान प्राप्त करते हैं, वयम वेदेभ्य सर्वम ज्ञानम प्राप्नुमः। बहुत ही जल्दी Hindi Learning By Ashima Mahajan के चैनल पर युष्मद और अस्मद की विभक्ति अपलोड होने वाली है। अगर आपकी डिमांड अभी इन्हीं दिनों में है तो मुझे बता दीजिएगा, मैंने बहुत आसान तरीके से आपको युष्मद और अस्मद की विभक्ति बतानी है कि किस प्रकार बच्चा याद करेगा, सिर्फ तीन वाक्यों से, तीन सेंटेंसों से पूरी विभक्ति याद कर लेंगे आप। चलिए आगे देखते हैं। मूल्य परकम किम परेशान दोषानाम अन्वेषणम उचितम, क्या दूसरों के दोषों की खोज करना उचित है? नहीं, तो आप लिख दीजिएगा माँ, और कुछ नहीं करना, सिर्फ माँ लिख दीजिए या ना लिख दीजिए बस। क्या तुम गुरु की आज्ञा का पालन करते हो? लिख दीजिए आम, अहम गुरु आज्ञाम पालयामी, पाल्यसी की जगह पालयामी लिख देना। क्या तुम दूसरों की आलोचना करते हो? ना, बस ना लिख देना, ना अहम परेशान आलोचना करोमी। ठीक है, चलिए अब मैं एक्सरसाइज का अनुवाद आपको दिखा दूं, उसके बाद हम बढ़ते हैं अपनी वर्कशीट की तरफ। तो ये रहा आपके सामने अनुवाद, ध्यान से नोट कीजिए इसे। कार्यपत्रिका वन है आपके सामने, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है पहला। लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, थोड़ी सी फिंगर को लाइक के पास लेके जाना और हल्के से प्रेस करना है, अपने आप प्रेस हो जाएगा। ठीक है बेटा जी, लाइक का बटन प्रेस करने से आपकी अध्यापिका की जो वीडियो है वो ट्रेंडिंग में आती है। ट्रेंडिंग में नहीं आएगी तो आपको पता ही नहीं चलेगा चैप्टर को ये मैम ने डाला हुआ है या नहीं डाला हुआ। पर्सनली कमेंट करके पूछते हो तो लाइक का बटन दबाओगे तो अपने आप ट्रेंडिंग में चलती रहेगी वीडियो। ओके, तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइएगा। कार्यपत्रिका वन में पहला क्वेश्चन पूछा गया, प्रत्यय अलग करने हैं, अवगंतुम। अवगंतुम में अव हो गया उपसर्ग, गम हो गई धातु, तुमुन हो गया प्रत्यय। ठीक है, उसी प्रकार आदिष्टवान है, आ उपसर्ग है, दिश धातु है, त्वत, त्वत प्रत्यय हो गया। ठीक है, उसके बाद उक्तम, उक्तम में क्या होगा? वच धातु त प्रत्यय, कत नहीं बोलते इसको, त बोलते हैं। परविश्य, परविश्य में प्र उपसर्ग विष धातु ल्यप प्रत्यय हो गया। उसी प्रकार दृश्य धातु कत्वा प्रत्यय। संस्कृत में अनुवाद करना है, ईश्वर ने संसार की रचना की है, तो आगे आपको अनुवाद जो है वो मिल जाएंगे ट्रांसलेट होके। कार्यपत्रिका दो पे पढ़ते हैं। उचित शब्द रूप से रिक्त स्थान भरने हैं। कहता कि बूढ़ा सिर से कैसा था? गंजा था ना, तो सिर से शीर्षा। ओके। वृक्ष आमरानी संति, कहता है इस वृक्ष के आम, अस्सीमन वृक्ष है, इस वृक्ष पर आम है, अस्सीमन वृक्ष। ओके। उसके बाद ईश्वरस्य, ईश्वर की रचना है दोषीन, ईश्वरस्य पथिका सूर्य तपेन, सूर्य की गर्मी से पीड़ित है। आगे आगे क्या है? वृक्षात बहुनी जम्बू फलानी अपतन, क्योंकि वृक्ष से पत्ते अलग हो गए, गिर के अपतन हो गई ना, वृक्षात पंचमी विभक्ति। उचित विशेषण से रिक्त स्थान भरना है, तो चैप्टर आपने पढ़ लिया है, अपने आप रिक्त स्थान भरेंगे आप। शब्दों के अर्थ लिखने हैं। दोषदर्शी कौन होता है? दोष देखने वाला। खलवाटक कौन होता है? गंजा। नूनम होता है निश्चय ही, निसृतम होता है निकल गया, और अदा मतलब नीचे। आगे आपको घबराइए मत, उत्तर तालिका मिल गई है। उत्तर तालिका में जो भी कंफ्यूजन है देखकर दूर कर लीजिए। लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है फटाफट से कमेंट करके पूछ लो, क्योंकि आपका पेपर है। All the best for your exam. अच्छे से पेपर करके आना। टाइम से पहले बताते तो मैं चैप्टर फाइव और सेवन भी अपलोड कर देती, तो कोई बात नहीं। बाकी दूसरे बच्चे जो भी अभी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर उनके स्कूल में अभी एग्जाम नहीं हुआ है, फाइव और सेवन चैप्टर चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Okay students, good bye.